जय हिंद स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है आपके अपने YouTube channel Sonu sir classes में। और स्टूडेंट्स सेवेंथ राउंड एट्थ राउंड की आप लोगों की डिमांड थी, 18 अक्टूबर को मैंने अपडेट करी कि भैया सेवेंथ राउंड काउंसलिंग होनी है, 19 तारीख से ही होनी है। 19 को और 20 अक्टूबर को आपको चॉइस फिलिंग का चांस मिला और फाइनली 21 अक्टूबर यानी आज आपको अपडेट मिल जाएगा अपने काउंसलिंग रिजल्ट को लेकर के या फिर सीट अलॉटमेंट रिजल्ट को लेकर के। तो आपको सबसे पहले तो इस वीडियो में ये इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि आपका अलॉटमेंट रिजल्ट कब तक आ रहा है, और दूसरी बात, आपको अलॉटमेंट रिजल्ट आ जाने के बाद क्या-क्या जो स्टेप्स हैं वो परफॉर्म करने पड़ेंगे, कितना पैसा जमा करना पड़ेगा, कौन-कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए तैयार करना होगा। ये सारी इंफॉर्मेशन आज की इस वीडियो में आपको मिलेगी। इसके लिए चाहिए कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और बिल्कुल भी इसमें कंजूसी ना करें, क्योंकि पूरी इंफॉर्मेशन ए टू जेड आपको आज की इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग our time, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को जो वेबसाइट हमारे पीछे दिखाई दे रही है, ये वेबसाइट है जीकप की ऑफिशियल वेबसाइट। इतना तो अब तक पता चल ही गया होगा भाई, छह चरण की काउंसलिंग बीत चुकी है, ठीक है। और काउंसलिंग शेड्यूल के अकॉर्डिंग मैं दोबारा से आपको दिखा दूं कि आपका सातवें चरण का जो चॉइस फिलिंग होना था वो 19 से लेकर 20 आपका अक्टूबर तक होना था। इसके अलावा सेवेंथ राउंड की जो सीट अलॉटमेंट है, और इसमें एक चीज और है कि फ्रिज फ्लोट कर पाएंगे कि नहीं, ये भी मैं बता दूं कि सभी बच्चे फ्रिज होंगे, आप फ्लोट नहीं कर सकते हैं। तो ऑल कैंडिडेट जो है यहाँ पे फ्रिज होंगे, यहाँ पे साफ-साफ मेंशन है। कोई भी फ्लोट या फिर आप यूं सोचे कि एर्थ राउंड में भी चल जाए तो ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं है। अगर सातवें चरण में आपको कॉलेज अलॉट हुआ तो आप अगली चरण की काउंसलिंग में नहीं जा सकते, उसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको फ्रीज कर दिया जाएगा अगर आपको कॉलेज अलॉट होता है तो। और यहाँ पर 21 अक्टूबर 2023 को जो है, आ, रिजल्ट अनाउंस कर दिया जाएगा आपका सीट अलॉटमेंट रिजल्ट, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आपको जैसे ही रिजल्ट मिल जाएगा उसके बाद आपको ऑनलाइन जो सीट एक्सेप्टेंस फीस है वो आपको जमा करना होगा। अब बात करें अगर सीट एक्सेप्टेंस फी की, तो सीट एक्सेप्टेंस फी सिर्फ उनको जमा करना है जिन्होंने पूर्व में कभी 3250 रुपए नहीं सबमिट किए हैं, ठीक है। तो 3250 रुपए अगर अमाउंट आपने पहले पे कर रखा है तो आपको नहीं पे करना पड़ेगा, ठीक है। जिन्होंने नहीं पे किया है उनको पे करना है 22 अक्टूबर से लेकर के 23 अक्टूबर की शाम 5 बजे तक। तो 23 अक्टूबर की शाम 5 बजे तक आपके पास समय रहेगा जो है पेमेंट करने का सीट एक्सेप्टेंस फी का, ठीक है। अब इसके बाद बात करें यहाँ पे सातवें राउंड की document verification district help centre पे आपको कराना होगा जा करके। और ये इसके लिए भी आपको जो टाइम दी गई है वो सेम, यानी कि 22 अक्टूबर से लेकर के 23 अक्टूबर की शाम 5 बजे तक का आपको समय जो है यहाँ पर अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए दिया गया है। जब आप अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लेंगे देन आपको यहाँ पे सेवेंथ राउंड का जो बैलेंस फीस आपका, मतलब कि जो आपका बैलेंस फीस रहेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने के बाद तीन हजार दो सौ सत-, दो, दो सौ पचास रुपए तो आपने जमा कर दिए। अगर गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा तो 7,370 जो कि बैलेंस फीस रहेगी वो आपको जमा करना होगा। एडेड या प्राइवेट होगा तो आपका थोड़ा डिफरेंट अमाउंट होगा। एडेड वालों का 17,000 समथिंग होगा और प्राइवेट वालों का 27,000 समथिंग जो है आपको शो करेगा, ठीक है। तो ये इसके लिए जो आपको फी डिपॉजिट करने का टाइम मिलेगा, इसके लिए लंबा टाइम आपको 29 अक्टूबर की रात 12 बजे तक का यहाँ पे समय जो है दिया जा रहा है इसके लिए आफ्टर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक है। आइए रिजल्ट अनाउंस होने के बाद आपको क्या करना है, अपना यहाँ पे जो लिंक दिया हुआ है, जो भी लिंक रहेगा सेवेंथ राउंड का, चाहे वो, अ, चॉइस फिलिंग का हो चाहे वो रिजल्ट का हो, उस पे आपको चले जाना है। कब? आपका शाम जो है, मान के चलो कि शाम जो है 8 बजे तक है ना, शाम 7 बजे तक 8 बजे तक आपका रिजल्ट जो है अनाउंस हो जाएगा। और जैसे ही अनाउंस होगा मैं लाइव आऊंगा और आपको सारे स्टेप्स फिर भी बताऊंगा, लेकिन एक बार फिर से पहले भी आप थोड़ा सा समझ लीजिए, जान लीजिए प्रोसेस को। तो आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन डैशबोर्ड आपका कुछ इस प्रकार का दिखेगा। इसमें सीट एलोकेशन रिजल्ट पे आपको जाना है, ठीक है, थर्ड नंबर वाले ऑप्शन पे सीट एलोकेशन रिजल्ट में आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस जो है दिखेगा, है ना। इसमें आपका व्यू सीट सीट अलॉटमेंट रिजल्ट होगा, सीट एक्सेप्टेंस फी पेमेंट आप ऑप्शन होगा, फ्रीज फ्लोट है ही नहीं तो वो ऑप्शन ही नहीं मिलेगा आपको। उसके बाद यहाँ पे चूज रिपोर्टिंग सेंटर का ऑप्शन मिलेगा, यानी रिपोर्टिंग सेंटर आपको चुनना होगा। और उसके बाद आपको अपना provisional seat allotment letter download करना होगा और उसके बाद एडमिशन फीस जमा करना होगा, पेमेंट करना होगा ऑनलाइन। और एडमिशन फी पेमेंट करने के बाद आपको प्रोविजनल एडमिशन लेटर एक मिलेगा, वो प्रोविजनल एडमिशन लेटर आपको यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है, है ना। तो ये प्रोसेस होने वाला है। अब बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स की कि क्या-क्या वो डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, जो है आपको सबमिट कर रहे हैं ड्यूरिंग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक है। तो यहाँ साफ-साफ लिखा है dear candidate based on your merit, ठीक है। और ये आप सभी के जो है जो अलॉटेड कॉलेज होंगे, इंस्टीट्यूट होगा, उसके विषय में थोड़ा बहुत इसमें मैसेज होगा। इसमें सबसे पहले आपका पॉइंट बता दिया गया है कि आपको तीन हजार दो सौ पचास रुपए जो सीट, सीट एक्सेप्टेंस फीस है वो ऑनलाइन आपको सबमिट करना होगा, ठीक है। सीट एक्सेप्टेंस फीस जमा करने के बाद तो आप जब पेमेंट कर लेंगे सीट एक्सेप्टेंस फी का, उसके बाद आपको रिपोर्ट करना है अपने नियरेस्ट डिस्ट्रिक्ट हेल्प सेंटर पे, जो भी आपका आपके द्वारा चुना जाएगा हेल्प सेंटर, वहां पर आपको जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का टाइमिंग भी यहाँ सेकंड पॉइंट में आपके रिजल्ट आने के बाद यहाँ पे आपको मेंशन होगा कि कब तक आपको टाइमिंग दिया जा रहा है डीवी के लिए। इसमें आपको क्या करना है, आपको अपने हेल्प सेंटर पे एक ओरिजिनल आपको ओरिजिनल तो सभी डॉक्यूमेंट जो यहाँ मेंशन है वो ले ही जाने हैं, साथ में उसकी एक सेट फोटोकॉपी ले जानी है, ठीक है। अब वो डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से हैं, सबसे पहले आपका है marksheet of minimum qualification. Marksheet का मतलब क्या है, आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन मतलब आपका अगर मान लो ग्रुप ए का फॉर्म भरा है किसी बच्चे ने तो वो अपने टेंथ क्लास का जो मार्कशीट है वो ले जाएगा, ठीक है। और सर्टिफिकेट ऑफ मिनिमम क्वालिफिकेशन, तो देखो आजकल मार्कशीट और सर्टिफिकेट एक ही में आते हैं, है ना। जैसे अगर आप यूपी बोर्ड से पढ़े हो, सीबीएसई और आईसीएसई का भी आजकल आई थिंक जो है दोनों एक ही में मार्कशीट और सर्टिफिकेट आ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपके पास सिर्फ मार्कशीट है तो वही आपका सर्टिफिकेट है, और अदरवाइज आप सीबीएसई के पुराने स्टूडेंट हैं, एक दो साल पुराने, तो आपको मार्कशीट सर्टिफिकेट अलग-अलग मिला होगा, ठीक है। तो आपके पास जो है ओरिजिनल मार्कशीट होना चाहिए और सर्टिफिकेट अगर है तो ठीक है, नहीं तो आपका मार्कशीट ही सर्टिफिकेट है, ठीक है। तो ये आपको ले जाना होगा ओरिजिनल और एक सेट कॉपी भी इसकी चाहिए, ठीक है। इसके बाद कैटेगरी सर्टिफिकेट लाइक जैसे EWS, OBC, SC, ST if required, यानी कि अगर आपने ओबीसी, एससी, एसटी या ईडब्ल्यूएस, इसके अलावा आप फ्रीडम फाइटर और कुछ अन्य फिजिकल हैंडीकैप्ड मिलिट्री पर्सन और यहाँ पर आपका फ्रीडम फाइटर और इनमें से कोई भी अगर ऑप्शन आपने भरा है तो उसका रिजर्वेशन सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, जो भी रिजर्वेशन आप इसमें क्लेम कर रहे हैं, ठीक है, वो एक चीज होनी चाहिए। इसके बाद आपको फोटोग्राफ ऑफ कैंडिडेट जो है चाहिए, यानी कि एक पासपोर्ट साइज का आपका फोटो होना चाहिए, एक नहीं आप यहाँ पे चार पांच ले जाना, ठीक है, वैसे एक का ही काम है, ठीक है। चलिए इसके बाद आपको अपना एडमिट कार्ड ले जाना है पॉलिटेक्निक का। इस समय आई थिंक डाउनलोड नहीं हो पा रहा है, तो जिनका भी आ, नहीं होगा जिनके पास एडमिट कार्ड, वो अभी ही हेल्पलाइन पे बात कर लेंगे, jeecup हेल्पलाइन पे, और अपना एडमिट कार्ड और रैंक कार्ड जो है शो करवा लेंगे और वहां से डाउनलोड कर लेंगे, है ना। अगर आपके पास नहीं है तो jeecup हेल्पलाइन पे बात करेंगे तो आपका इशू रिजॉल्व हो जाएगा। अभी से प्रयास करोगे तो अगर आप समथिंग जो है 20-25 बार 30 बार कॉल करोगे, कॉल रिसीव भी हो जाएगा, और रिसीव होने के बाद आप अपनी समस्या बताइए और एडमिट कार्ड और रैंक कार्ड जो है वहां पे शो करा के डाउनलोड करवा लीजिए अगर आपके पास नहीं है तो, ठीक है। ये काम करना है क्योंकि अभी फिलहाल जो है शो नहीं हो रहा है, हो सकता है रिजल्ट अनाउंस होने के बाद रैंक कार्ड और एडमिट कार्ड शो करे, ठीक है। तो इसकी कोई गारंटी नहीं है क्योंकि इस चीज को अगर देखा जाए तो कोई अगर शिकायत करता है तो ही इसको अपडेट किया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर इतना काम, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सक्सेसफुली परफॉर्म कर लेंगे, अपना 3250 जमा करने के बाद डीवी करा लेंगे, परफॉर्म कर देंगे, वहां आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा। देन आपको यहाँ पर ऑनलाइन लॉगिन करके और अपना जो रिमेनिंग बैलेंस फीस है वो आपको पे करना होगा, ठीक है। यहाँ स्टेप्स आपके लिखे हुए हैं, जैसे यहाँ पे सीट अलॉटमेंट रिजल्ट पे क्लिक करेंगे तो देखो यहाँ राउंड सिक्स का ये रिजल्ट था, तो ये राउंड सिक्स का रिजल्ट शो कर रहा है, ठीक है। इसमें इनको जो है आ, मिला था government girls polytechnic Risiya Nanpara Bahraich mechanical engineering production में एक लाख पच्चीस हजार आठ सौ पंद्रह रैंक पे ओपन कैटेगरी यानी जनरल कैटेगरी में, ठीक है। तो आप लोग को भी मिलेगा, ज्यादा से ज्यादा बच्चों का अलॉटमेंट होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। और सीटें भी हैं। यहाँ पे अगर मैं बताऊं आपको कि जहां तक मैंने जानकारी इकट्ठा करने का प्रयास किया था तो जो है सहारनपुर में सीएस ब्रांच में लगभग 20-25 सीटें खाली होने की जो है सूचना मिली थी। इसके अलावा अब देखो बातों बातों में बच्चे बता देते हैं एग्जैक्ट क्या चीज़ है, क्या संख्या है, जो है कंफर्म तभी होगी जब ऑफिशियली उसके रिगार्डिंग अपडेट आएगी, ठीक है। वैसे मोटा मोटी ये समझिए कि हर कॉलेज में सीटें हैं, तभी तो 1700 प्लस जो है यहाँ पे आपको चॉइस फिलिंग करने का मौका मिल रहा है, या 1600 कुछ प्लस ही, मतलब कुछ बच्चों को 1600 प्लस, कुछ बच्चों को 1700 प्लस कॉलेज जो है यहाँ भरने के लिए मिल रहे हैं। तो डेफिनेटली है और ज़्यादा से ज़्यादा आज जो है कॉलेज अलॉट होंगे। और इस सब इसके लिए सभी बच्चों को मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक है, आप सभी का सिलेक्शन हो जाए और यही हमारी इच्छा है। और इसमें ही जो है यही सबसे बेस्ट रहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को जो है सिलेक्शन मिल जाए और गवर्नमेंट की सीटें भी भर जाएं, उनका रेवेन्यू का नुकसान ना हो और आपका जो है साल ना बर्बाद हो, ठीक है। तो इसी शुभकामनाओं के साथ जितने भी आपकी क्वेरी थी वो मैंने कंप्लीट कर दी और रिजल्ट जो है अलॉटमेंट का वो जो है रात आठ बजे तक किसी भी हाल में अपडेट हो जाएगा। चूंकि पिछला जो रिजल्ट्स वगैरह आए थे वो काफ़ी लेट आ रहे थे, इसीलिए मैं, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि आज का भी जो रिजल्ट है वो आपका काफ़ी लेट में आएगा, ठीक है। तो जैसे ही अपडेट होगा बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। Telegram Group का जो लिंक है वो लाइव चैट के रिप्ले में भी आपको मिल जाएगा, लाइव चैट में भी मिल जाएगा और जो डिस्क्रिप्शन दिया है वहां भी मिल जाएगा। आप जा करके Telegram Group को ज्वाइन कर लीजिए और जैसे ही आपका रिजल्ट अनाउंस होगा हम एक लाइव सेशन लाएंगे जिसमें आपके जो भी सवाल होंगे, आपके जो भी समस्या होगी, उस समस्याओं का समाधान भी होगा और साथ ही आपको सारी जो है यहाँ पर प्रोसेस के बारे में स्टेप बाय स्टेप करके भी मैं बताऊंगा, ठीक है। ये सारी चीजें आपको वहां पे जो है लाइव सेशन में मिल जाएगी। इसके लिए चाहिए कि चैनल को सब्सक्राइब करके भी रखें एंड नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट कर लें। और ये वीडियो आपको अगर इंफॉर्मेशनल लगी हो तो बिल्कुल भी लाइक और शेयर करने में कंजूसी मत करिए। एक वीडियो को वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए। मिलेंगे किसी अन्य वीडियो लाइव सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें।